हाय फ्रेंड्स, आपको मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपना आय, जात, निवास तीनों में से कोई भी चीज़ अगर आप बनवाते हैं तो उसका स्टेटस अगर आप चेक करना चाहते हैं कि वह कहां पर अभी पहुंचा है। जैसे मान लीजिए किसी भी सीएससी सेंटर पे जाते हैं या जहां से भी बनवाते हैं तो वहां पर आपको एक स्लिप मिल जाता है। मान लीजिए जब वहां पे आवेदन कर देते हैं लोग, कोई भी वीएलई के पास जाते हैं या सीएससी सेंटर पे जाते हैं तो वहाँ पे ऑनलाइन आवेदन हो जाता है। उसके बाद आपको एक रसीद दे दिया जाता है, तो उस रसीद पे आवेदन संख्या लिखा होता है। उस आवेदन संख्या से आप चेक कर सकते हैं कि आपके जो भी ब्लॉक होगा उस पर तहसीलदार के पास गया है या उस, उसके बाद वो लेखपाल के पास भेजे हैं या नहीं भेजे हैं। लेखपाल के बाद फिर से तहसीलदार के पास जाता है, मतलब वहाँ पर कई सारे अधिकारी लोग रहते हैं तो उन लोगों के पास बारी बारी जाता है। तो आप चेक कर सकते हैं अपने घर बैठे उस आवेदन संख्या से कि कहाँ तक आपका पहुँचा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अपने आय, जात, निवास को कहाँ तक पहुँचा है उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने MOBILE या MOBILE या LAPTOP में किसी भी ब्राउजर में आपको यहाँ पे टाइप करना होगा ई डिस्ट्रिक्ट। तो आपको ई डिस्ट्रिक्ट यूपी यहाँ पे आ चुका है, तो मैं ई डिस्ट्रिक्ट यूपी यहाँ पे टाइप कर दिया और सर्च कर दिया। अगर आप किसी और राज्य से हैं तो ई डिस्ट्रिक्ट उस राज्य का नाम लिख दीजिएगा। तो मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ पे मैंने लिख लिया। उसके बाद यहाँ पर मैं ऊपर वाले e district UP dot G O V dot in इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ई डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे उत्तर प्रदेश का पोर्टल जो ऑफिशियल पोर्टल है वो ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं आवेदन की स्थिति और प्रमाण पत्र का सत्यापन। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं आवेदन की स्थिति पर क्लिक करके और स्थिति मैं चेक करना चाहता हूँ तो यहाँ पर आवेदन संख्या को मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। आप लोग भी आवेदन संख्या वहाँ पे जो भी रसीद मिली होगी उसमें आवेदन संख्या लिखा होता है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से डाल के और सर्च पर क्लिक कर सर्च पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं आवेदन की स्थिति विवरण हेतु क्लिक करें। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं आवेदन स्वीकृति एवं प्रमाण पत्र तैयार हो चुका है। यहाँ पे लिख रहा है कि प्रमाण पत्र आपका जो है तैयार हो चुका है। अगर वो पेंडिंग में रहेगा तो यहाँ पे पेंडिंग में शो कर देगा कि अभी तैयार नहीं हुआ है, अभी प्रोसेस में है, तो यहाँ पर Hindi में ही लिख देगा। उसके बाद यहाँ पे सेवा का नाम आया, प्रमाण पत्र आपका नाम आ जाएगा, पिता का नाम आ जाएगा। पूरा विवरण देखना चाहते हैं कहाँ पे है तो विवरण हेतु क्लिक करें, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं जो भी सीएससी सेंटर वाला जो भी वीएलई है उसके पास से श्री नरेंद्र राम उनके पास गया है। उसके बाद उनके पास से वो भेजे हैं मदन गोपाल भारती के पास। मदन गोपाल भारती ने फिर से नरेंद्र राम को भेजा है। उसके बाद नरेंद्र राम ने फिर से और देख सकते हैं Hariram Choudhary मतलब मेरे पास भेज दिया है।
तो यहाँ पे मैंने आवेदन किया था, मैंने उनको भेजा था 19 तारीख को और वो वहाँ पर वापस मतलब 26 तारीख में आ चुका है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आपने आय जात निवास तीनों का आप आवेदन संख्या से चेक कर सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक पहुँचा है और कब तक आपका आ सकता है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड आशा करता हूं कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।